दरवंगा से पटना जाते समय बिहार सरकार के पिछले वर्ग के कल्यार मंतरी हरी सैनी ने अच्वानक अपना काफिला रोख दिया जिसके बाद उन्होंने रास्ते में बाइक दुरगटना में खायल हुए रागेर को उठाया और उसे इलाज के लिए तुरंट अपनी गाली से दरवंगा हॉस्पिटल भेज दिया तो मंतरी सैनी के और से यह कही ना कहीं एक दरिया दिली दिखाए गई और जैसे उन्हें पता चला कि दिखे एक्सिडेंट हुआ है तो उन्हें तुरंट मरीस के पास गए या कहायल के पास गए और उसे जल से जल अस्पताल के लिए रेफर किया दर्वंगा से पटना जाते समय बिहार सरकार के पिछले वर्ग के कल्यार मंतरी हरी सैनी ने अच्वानक अपना काफिला रोख दिया जिसके बाद उन्होंने रास्ते में बाइक दुरगटना में खायल हुए रागेर को उठाया और उसे इलाज के लिए तुरंट अपनी गा दर्वंगा से पटना जाते समय बिहार सरकार के पिछले वर्ग के कल्यार मंतरी हरी सैनी ने अच्वानक अपना काफिला रोख दिया जिसके बाद उन्होंने रास्ते में बाइक दुरगटना में खायल हुए रागेर को उठाया और उसे इलाज के लिए तुरंट अपनी गा दर्वंगा से पटना जाते समय बिहार सरकार के पिछले वर्ग के कल्यार मंतरी हरी सैनी ने अच्वानक अपना काफिला रोख दिया जिसके बाद उन्होंने रास्ते में बाइक दुरगटना में खायल हुए रागेर को उठाया और उसे इलाज के लिए तुरंट अपनी गाड़ी से दर्वंगा हॉस्पिटल भेज दिया तो मंतरी सैनी के और से ये कही ना कहीं एक दर्या दिली दिखाए गई और जैसे उन्हें पता चला कि दिके एक्सिदेंट हुआ है तो उन्हें तुरंट मरी इसके पास गए या कहायल के पास गए और उसे जल से जल अस्पताल के लिए रेफर किया दर्वंगा से पटना जाते समय बिहार सरकार के पिछले वर्ग के कल्यार मंतरी हरी सैनी ने अचवानक अपना काफिला रोक दिया जिसके बाद उन्होंने रास्ते में बाइक दुर्गटना में खायल हुए रागेर को उठाया और उसे इलाज के लिए तुरंट अपनी गाली से दर्वंगा हॉस्पिटल भेज दिया तो मंतरी सैनी के और से यह कही ना कहीं एक दरिया दिली दिखाए गई और जैसे उन्हें पता चला कि दिखे एक्सिडेंट हुआ है तो उन्हें तुरंट मरीस के पास गए या कहायल के पास गए और उसे जल से जल अस्पताल के लिए रेफर किया दर्वंगा से पटना जाते समय बिहार सरकार के पिछले वर्ग के कल्यार मंतरी हरी सैनी ने अच्वानक अपना काफिला रोख दिया जिसके बाद उन्होंने रास्ते में बाइक दुरगटना में खायल हुए रागेर को उठाया और उसे इलाज के लिए तुरंट अपनी गा चला कि एक्सेलेंट हुआ है तो उन्होंने तुरंट मरें इसके पास गया खायल के पास गया और उसे जल्द से जल्द अस्पताल के लिए रेफर किया है